हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा नौवीं जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 78 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 27 January 2021। आज की वर्कशीट में भी हम चैप्टर नंबर 13 की ही रिवीजन करने वाले हैं, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। ठीक है, तो ये वर्कशीट नंबर 41 की हमारी रिवीजन होगी। ठीक है ना, चलिए पहले एक बार हम वर्कशीट देख लें, उसके बाद स्टार्ट करेंगे। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, रिक्त स्थान भरिए। फिर सेकंड से लेके फिफ्थ तक के क्वेश्चन वो है जिसमें आपको सही उत्तर पे क्या करना है, टिक करना है। ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस जो हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेके क्वेश्चन नंबर टेन तक आपको पूरे पूरे सॉल्व करने हैं। ठीक है ना, अब आपको पता है जो ये एमसीक्यू होते हैं इनको भी सॉल्व करके ही आंसर निकालना पड़ता है। तो कई बच्चों को ये होता है कि मैम आपने एमसीक्यू भी पूरा सॉल्व करवा दिया, तो बिना सॉल्व करे आप बताओ मैं आंसर कैसे बताऊं, डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर बताऊंगी तो आपको समझ ही नहीं आएगा। ठीक है, तो वैसे भी पेपर में भी एमसीक्यू वैसे तो इस बार नहीं आएंगे जहां तक है, लेकिन अगर आए तो भी आपको थोड़ा बहुत तो सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा, तभी तो पता चलेगा कि आंसर कहाँ से आया। ठीक है, तो एमसीक्यू में भी आपको सॉल्व करके दिखाना होता है थोड़ा बहुत। ठीक है ना, चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वर्कशीट। फर्स्ट में हमसे कह रहा है घनाभ में पृष्ठों की संख्या डैश होगी, तो कितनी होती है उसमें, तो उसमें छह होती है। ठीक है, ये सारी चीजें तो आपको याद होनी चाहिए। अगर आप घनाभ क्या लो, अपनी एक किताब ले लो, उसमें देखो गिनो, आपको जब आप गिनोगे तो छह ही आने वाला है। ठीक है, घन में किनारों की संख्या डैश होगी। घन सबके घर में होता है ना वो पासा, तो आप पासा पे गिन के देखो उसमें कितने किनारे हैं, तो जब आप गिनोगे तो कितने आने वाले हैं, बारह। ठीक है, घनाभ में शीर्षों की संख्या डैश होगी, वही सेम किताब पे गिनो कितने होंगे तो आपको मिलेंगे आठ। ठीक है, उसके बाद कह रहा है घन के किनारों की माप ए है, घन का आयतन डैश होगा। तो देखो किनारों की माप आपको दे रखी है, तो आपसे आयतन पूछ रहे हैं, तो क्या होगा उसका आयतन, आयतन होता क्या है वैसे, वो होगा हमारे पास ए क्यूब। ठीक है, फिर कह रहा है यदि घनाभ की लंबाई L, चौड़ाई B और ऊंचाई तथा ऊंचाई H है, तो घनाभ का आयतन क्या होगा, तो घनाभ का क्या आयतन होता है, L into B into H. ठीक है ना, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन तो जल्दी से हो गया हमारे पास यहाँ पर। अब देखते हैं हम अपना सेकंड क्वेश्चन। देखो यहाँ आपसे कह रहा है यदि एक घन की प्रत्येक भुजा को दुगना कर दिया जाए तो इसका आयतन होगा। अब आपने पता है क्या किया, घन की एक भुजा को दुगना कर दिया, तो बताओ फिर उसके आयतन में कितना बढ़ेगा वो उसका आयतन। तो हम ऐसा करते हैं, पहले हम मानते हैं कि जो घन की भुजा थी वो मेरे पास ए थी, तो फिर इस अगर ए से मैं आयतन निकालूं तो कितना होगा, ए क्यूब, यही होगा ना। अब इस घन की भुजा को दुगना कर देते हैं, घन की भुजा को दुगना करने पर, तो वो हो जाएगी हमारे पास टू ए। दुगना मतलब टू से मल्टीप्लाई करना ना, तो अब नए वाला जो आयतन आएगा वो क्या आएगा आपके पास, तो टू ए का क्यूब आएगा, तो इसका मतलब एट ए क्यूब। तो देखो आठ गुना से बढ़ा ना, तो इसका मतलब इसका आंसर डी आ जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। एक ठोस वस्तु द्वारा, अच्छा थर्ड ये है, माचिस की डिब्बी की माप four centimetre into two centimetre into three centimetre है, ऐसी दस डिब्बों का एक पैकेट का आयतन क्या होगा। देखो एक माचिस के डब्बे का आपको माप दे रखा है और आपसे कह रहा है आपने क्या किया, एक पैकेट में दस डब्बे रखे हैं ऐसे माचिस के, तो बताओ उनका आयतन क्या होगा। ठीक है, तो पहले हम क्या करते हैं, एक डब्बे का आयतन निकाल लेते हैं, तो वो कितना होगा, L into B into H, मतलब four into two into three, यही होगा ना। तो हम इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो आपका यहाँ पर आएगा ट्वेंटी फोर। अब मुझे क्या करना है, एक पैकेट का आयतन, अब पैकेट में कितने डब्बे हैं, दस डब्बे हैं माचिस के, तो एक डब्बे का आयतन है ट्वेंटी फोर, तो दस डब्बे का कितना होगा, टू फोर्टी, तो टू फोर्टी ये आपका ये वाला आंसर आ गया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। कह रहा है एक ठोस वस्तु द्वारा घेरे गए स्थान के माप को उस वस्तु का कहते हैं, तो क्या कहते हैं उसका, आयतन कहते हैं। आयतन वही तो होता है जो एक ठोस वस्तु होती है उसने जितनी जगह ले रखी होती है उसको ही तो आयतन बोलते हैं। ये जो हमारी वर्कशीट आई थी ना इस चैप्टर की, हमने उसमें भी किया था ये, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। <coughs> सॉरी, एक घनाकार पानी की टंकी छह मीटर लंबी, पांच मीटर चौड़ी और दो मीटर गहरी है। आपको कह रहा है एक पानी की टंकी है जो घनाकार है, उस आकार की है, तो उसकी मुझे एल, बी और एच तीनों चीज दे रखी है, इसमें कितना लीटर पानी आ सकता है, आपको ये बताना है कि उस टंकी के अंदर कितना लीटर पानी आ सकता है। तो देखो कितना लीटर आएगा, जितने उस कम सॉरी जितना उस टंकी का आयतन होगा, आयतन वही तो बताता है, है ना। तो इसका मतलब हम इसका आयतन निकाल लें तो हमें पता चल जाएगा। चलिए वही करते हैं, एक मिनट।
टंकी का आयतन तो कितना आएगा, L into B into H। तो तीनों चीज मुझको दे रखी है यहाँ, six into five into two. तो जब मैंने इंटू किया तो मेरा सिक्सटी आया, मीटर क्यूब आया। लेकिन वो तो मुझसे कह रहे हैं कितने लीटर पानी आ सकता है, पर मेरा तो यहाँ मीटर में आंसर आया। तो देखो वन मीटर क्यूब में थाउजेंड लीटर होते हैं, तो फिर सिक्सटी मीटर क्यूब में कितने होंगे, सिक्सटी इंटू थाउजेंड, इसका मतलब सिक्सटी थाउजेंड लीटर। तो देख लो कहाँ पर है, ये रहा आपका आंसर, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। यहाँ आपसे कह रहा है एक घनाकार बर्तन दस मीटर लंबा और आठ मीटर चौड़ा है, इसको कितना ऊंचा बनाया जाए कि इसमें सिक्सटीन थाउजेंड मीटर क्यूब, ठीक है, दवा आ सके, ठीक है ना, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ना आपको इस घनाकार बर्तन की एल दे रखी है और आपको इसकी बी दे रखी है, तो एच आपको निकालनी है, ठीक है। अब देखो वो कह रहा है कि सिक्सटीन थाउजेंड मीटर क्यूब द्रव आ सके, तो यहाँ पर आप देखो कि ये मीटर में है, ठीक है, ये भी यहाँ मीटर में ही दे रखा है, तो इसका मतलब ये आपको क्या दे रखा है, लेकिन यहाँ क्यूब लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये आपको आयतन दे रखा है, आयतन दे रखा है ना। तो चलिए फिर हम यहाँ पर लिखते हैं बर्तन का आयतन कितना होगा, L into B into H, ठीक है। अब ये मुझे सिक्सटीन थाउजेंड दे रखा है, ठीक है, तो यहाँ मैंने सिक्सटीन थाउजेंड लिख दिया। अब यहाँ पर एल आप पे टेन है, बी आपके पास एट है और एच आपको नहीं पता, ठीक है। एक चीज मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगी, जो इंग्लिश मीडियम वालों की में ये क्वेश्चन है सिक्स्थ वाला, उसमें यहाँ पर ना सिक्सटीन थाउजेंड लीटर लिखा हुआ है, तो हमने क्या किया है वहां पर लीटर को मीटर में पहले चेंज किया है, मीटर क्यूब में निकाला है और उसके बाद किया है, ठीक है। आपकी में यहाँ डायरेक्ट ही मीटर क्यूब ही लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये आपको सीधा सीधा आयतन ही दे रखा है। वैसे तो ये भी आयतन ही है, ऐसा नहीं है कि ये सिक्सटीन थाउजेंड लीटर आयतन नहीं था, आयतन ही था, वहां पर भी वॉल्यूम ही थी, लेकिन वहां लीटर में था, यहाँ मीटर क्यूब में ही दे रखा है, तो मैंने डायरेक्ट यहाँ सिक्सटीन थाउजेंड ही लिख दिया, ठीक है। अब देखो ये टेन मल्टीप्लाई का था, इधर आके डिवाइड का हो गया, और एट मल्टीप्लाई का था, ये भी डिवाइड का हो गया। इस जीरो से इस जीरो को काट दिया, तो इसको इससे कट किया तो टू हंड्रेड, तो एच मेरा यहाँ पर आ गया टू हंड्रेड मीटर। तो कितना ऊंचा बनाया जाएगा, टू हंड्रेड मीटर ऊंचा बनाया जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं।
उसमें आपसे कह रहा है एक आयतन धातु की चादर की विमाएं 48 सेंटीमीटर और 36 सेंटीमीटर है। प्रत्येक कोनों से 8 सेंटीमीटर भुजा के वर्ग काटे गए हैं। ठीक है, बची हुई शेष चादर से एक खुला बॉक्स बनाया गया है, बॉक्स का आयतन ज्ञात कीजिए। देखो, एक आयतकार धातु की चादर, मतलब एक आयतकार धातु का आपके पास कुछ है जिसकी विमाएं आपको दे रखी है, तो एल और बी आपको दे रखा है। अब आपने पता है क्या किया, जैसे ये मैं बना दूं एक, इसके हर एक कोने से आपने यहाँ पर से 8 सेंटीमीटर भुजा वाला एक वर्ग काट दिया, हर जगह से काटा है ये। ठीक है, अब जो ये बच गया इसका आपने क्या किया, एक खुला बॉक्स बना दिया, ओपन बॉक्स। ठीक है, अब उस बॉक्स का आयतन आपको बताना है। तो देखो, बॉक्स का आयतन बताना है, इसका मतलब L into B into H लगेगा। एल और बी तो मुझे पता है लेकिन एच नहीं पता, तो कैसे निकाले बॉक्स का आयतन। वैसे देखा जाए ना तो इस क्वेश्चन में ये भी एल और बी नहीं है, हम यही नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि देखो ये 48 है, ये 36 है। आप देख रहे हो यहाँ से ये 8 चला गया और यहाँ से 8 चला गया। आपने इस बचे हुए का ही तो बॉक्स बनाया है, तो बचा कितना, 48 में से ये वाला 8 और ये वाला 8 तो हटाना पड़ेगा, यही तो बचा है बीच बीच का। उसी तरीके से 36 में से ये वाला 8 और ये वाला 8 तो हटाना पड़ेगा, क्योंकि ये बीच बीच का तो बचा है, ये तो कट गया इतना तो है ना। तो चलिए पहले हम फिर एल निकाल लेते हैं। तो 48 में से मैंने दो बार 8 को माइनस कर दिया क्योंकि दोनों कोनों पे बनाया गया था, तो मेरा आ जाएगा 32 मीटर सेंटीमीटर सॉरी। ठीक है, फिर मैंने क्या किया, यहाँ पर बी निकाला तो वो भी मेरा थर्टी थर्टी सिक्स, इसमें से माइनस करूंगी 8 और 8, तो वो मेरा आ जाएगा 20 सेंटीमीटर। अब बात आती है एच की, एच क्या ले, तो देखो एच तो आपके पास यहाँ पर 8 ही होगा। क्यों? क्योंकि जो ये आपने काटा इसके बाद ही तो उसको खुला बॉक्स बनाया इसी से, है ना, बची हुई शेष चादर जो थी उसी से ही तो आपने बनाया खुला बॉक्स। तो एक बार आप इमेजिन करके देखो, आप इसको ऐसे साइडों से काट दोगे, ये हटा दोगे, तो जब इसको आप बॉक्स बनाओगे तो ऊपर की साइड तो यही आएगा ना 8, तो हाइट तो यही रहेगी इसकी ऊंचाई, तो ये मुझे मिल गई। तो बस अब क्या करना है, हमें बॉक्स का आयतन बताना है। तो बॉक्स का आयतन कितना आएगा, L into B into H, इसका मतलब thirty two into twenty into में 8, तो वो आपके पास आ जाएगा 5120 मीटर क्यूब। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। कह रहा है अगर एक कमरे का आयतन 792 मीटर क्यूब है तथा फर्श का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल की बात हो रही है यहाँ, 132 मीटर क्यूब है, तो कमरे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो देखो दो चीजें आपको दे रखी है यहाँ पर, कमरे का आयतन तो पहले वही लिख लेते हैं।
कमरे का आयतन का अगर मैं सूत्र पूछूं तो वो क्या होगा, L into B into H. अब ये मुझे सेवन नाइन टू दे रखा है, तो ये L into B into H के ही तो बराबर होगा, है ना। एक और चीज मुझे दे रखी है, फर्श का क्षेत्रफल। ये हमने अपनी लास्ट वर्कशीट में भी किया था कि फर्श का अगर क्षेत्रफल निकालना हो तो उसका सूत्र होता है एल इंटू बी, पर इस बार मुझे ये वन थर्टी टू दे रखा है तो फिर ये एल इंटू बी के बराबर होगा, है ना। अब देखो इस एल इंटू बी का मान है ये वन थर्टी टू, अगर मैं इसके अंदर रख दूं <coughs> सॉरी, इस एल इंटू बी में वन थर्टी टू रख दूं तो फिर मेरा एच का मान निकल जाएगा, है ना। तो इसको आप फर्स्ट मान लो, ठीक है। अब देखो समीकरण एक L into B into H था, अब सेवन नाइन टू ऐसे ही रहने दो, एल इंटू बी की जगह वन थर्टी टू रख दो और एच को ऐसे ही रहने दो, बस यहां से आप एच निकाल लो। तो सेवन नाइन टू अपॉन में वन थ्री टू, इसका मतलब वो कितना आ गया, सिक्स मीटर। तो कमरे की ऊंचाई कितनी आ गई आपके पास, वो आ गई आप पे सिक्स मीटर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। एक घनाकार बॉक्स का आयतन 512 मीटर क्यूब है, उसके किनारों की लंबाई का माप ज्ञात कीजिए। देखो अब आपको ना यहाँ पर एक घनाकार बॉक्स का आयतन दे रखा है और किनारों की लंबाई आपको बतानी है। तो अगर मैं आपसे पूछूं घनाकार बॉक्स के आयतन का सूत्र क्या होता है, तो आप बोलोगे वो ए का क्यूब होता है। अब ये तो मुझे पहले से ही दे रखा है five one two is equals to A का क्यूब। अब मुझे ए का मान निकालना है, मतलब तो फाइव वन टू किसी का क्यूब होता है, बिल्कुल एट का क्यूब होता है। इसको इससे कट कर दिया तो ए आ गया मेरा एट। इसका मतलब किनारों की लंबाई की माप कितनी आ गई, वो आ गया आप पे एट मीटर, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन करने से पहले मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगी जो आपको खुद से करना है, ठीक है ना। उसके बाद हम टेन क्वेश्चन करेंगे। तो ये एक तरीके से आपके पास होमवर्क क्वेश्चन है जो आप मुझे खुद से करके कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बताओगे अपने नाम के साथ, ठीक है, ठीक। और साथ के साथ वीडियो को लाइक भी कर दोगे जब आप कमेंट करोगे, ठीक है। तो चलो छोटा सा क्वेश्चन दे रही हूँ मैं, यहाँ लिख देती हूँ। एक घनाकार पानी की टंकी छः मीटर लंबी, पाँच मीटर चौड़ी और पैंतालीस मीटर गहरी है। इसमें कितने लीटर पानी आ सकता है? ठीक है, देखो ऐसा एक क्वेश्चन ना भी हमने पीछे किया है जिसमें आपका आंसर तो मीटर क्यूब में निकलेगा, फिर आपको उसको लीटर में चेंज करना था, किया था ना। तो मैं यहाँ पर लिख नहीं रही हूँ कि वन मीटर क्यूब में थाउजेंड लीटर होते हैं, क्योंकि आपको ये याद रखना है। ठीक है, तो ये आपके पास एक होमवर्क क्वेश्चन है जो आप मुझे खुद से करके खुद कीजिएगा। ठीक है, किसी की हेल्प मत लीजिएगा क्योंकि बहुत आसान सा क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर जो भी आएगा कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ बताइएगा और साथ के साथ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ठीक है ना। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन जल्दी से कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, फिर वर्कशीट कंप्लीट हो जाएगी। तो कह रहा है एक घनाकार बॉक्स का आयतन, अभी आपको घनाकार बॉक्स का आयतन दे रखा था, अब घनाकार बॉक्स का आयतन दे रखा है। बॉक्स की विमाएं क्या हो सकती हैं, तो बॉक्स की विमाएं आपको बतानी है। तो देखो अगर मैं आपसे पूछूं कि घनाकार बॉक्स का आयतन, इसका सूत्र क्या होता है, तो वो तो होता है L into B into H, है ना। और ये मुझे 48 दे रखा है, तो L into B into H. अब ना मुझे L पता, ना B पता, ना H पता, नहीं पता ना, कुछ भी हो सकती है, बस ये है कि तीनों को मल्टीप्लाई करके 48 ही आना चाहिए। तो कह रहा है बॉक्स की विमाएं क्या हो सकती हैं, तो क्या क्या हो सकती हैं विमाएं, अगर हम अनुमान लगाएं तो क्या क्या हो सकती है। तो ऐसा भी तो हो सकता है कि उसकी L जो है वो फोर सेंटीमीटर हो और उसकी जो B है वो भी फोर सेंटीमीटर हो और जो उसकी H है वो थ्री सेंटीमीटर हो। तीनों को मल्टीप्लाई करके आ तो फोर्टी एट ही रहा है, है ना। और ऐसा भी तो हो सकता है कि जो L है वो थ्री सेंटीमीटर हो, B जो है वो फोर सेंटीमीटर हो और H भी फोर सेंटीमीटर हो, हो सकता है ना। तो इसका मतलब बॉक्स की विमाएं तो ऐसे बहुत सारे हो सकती हैं, क्योंकि हमारे को यहाँ पर कोई और जानकारी तो दे नहीं रखी एल बी और एच के बारे में, तो इसका मतलब कुछ भी हो सकती है, बस तीनों को मल्टीप्लाई करके 48 आना चाहिए। ठीक है, तो दो पॉसिबिलिटीज मैंने बता दी है कि ये ये हो सकती है, जरूरी नहीं है कि यही होंगी। ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर कंप्लीट हो गया, इसी के साथ ये वर्कशीट भी कंप्लीट हो गई। तो टेन क्वेश्चंस आज हमने समझे, साथ के साथ एक क्वेश्चन हमने होमवर्क में लिया जो आप लोग मुझे करके बताने वाले हो। ठीक है, कमेंट में बताओगे आंसर भी और अपना नाम भी, और साथ के साथ आप वीडियो को लाइक भी कर देना। ठीक है, तो वर्कशीट नंबर सेवेंटी नाइन जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.